Mahindra finance पाँच परसेंट तक टूटा, अच्छी डिसबर्समेंट ग्रोथ के बावजूद बिगड़ा सेंटिमेंट। Mahindra Finance ने कहा कि जुलाई से सितंबर 2023 तिमाही में डिसबर्समेंट 13,300 करोड़ रुपए रहा, जो सालाना आधार पर 12.6% की वृद्धि है। अगर अप्रैल से सितंबर 2023 अवधि की बात करें तो कंपनी ने इन छह माह में करीब 25,500 करोड़ रुपए डिसबर्स किए हैं, जो सालाना आधार पर 20% ज्यादा है। दूसरी तिमाही में अच्छे डिसबर्समेंट और प्रीफेस्टिवल डीलर एडवांस के चलते कंपनी का बिजनेस एसेट करीब तिरानवे हजार छह सौ करोड़ रुपए हो गया। Mahindra and Mahindra financial services के शेयरों में 4 अक्टूबर को सुबह के कारोबार में लगभग 5% की गिरावट आई। मौजूदा वित्त वर्ष एफ वाई चौबीस की दूसरी तिमाही जुलाई से सितंबर में डिसबर्समेंट में अच्छी ग्रोथ हासिल करने के बावजूद शेयर की कीमत गिरी। बीएसई पर सुबह शेयर मामूली गिरावट के साथ तीन सौ रुपये पर खुला। देखते ही देखते इसमें पाँच प्रतिशत तक की गिरावट आ गई और यह दो सौ पचासी दशमलव सात पाँच रुपये के लो पर आ गया। हालांकि बाद में शेयर संभला। एनएसई पर शेयर तीन सौ दशमलव सात शून्य रुपये पर खुला और दोपहर होते होते लुढ़कता हुआ दो सौ पचासी दशमलव छह शून्य रुपये पर आ गया। कारोबार खत्म होने पर कंपनी का शेयर चार दशमलव तीन सात प्रतिशत गिरकर बीएसई पर दो सौ सत्तासी दशमलव नौ शून्य और एनएसई पर दो सौ सत्तासी दशमलव आठ पाँच रुपये पर बंद हुआ। अपने क्यू दो बिजनेस अपडेट में Mahindra and Mahindra financial services ने कहा कि उसने सितंबर में 4,500 करोड़ रुपए डिसबर्स किए हैं। यह आंकड़ा सालाना आधार पर 11% ज्यादा है। तीन अक्टूबर को शेयर बाजारों को दी गई सूचना में कंपनी ने कहा कि जुलाई सितंबर 2023 तिमाही में डिसबर्समेंट 13,300 करोड़ रुपए रहा, जो सालाना आधार पर 12.6% की वृद्धि है। अगर अप्रैल से सितंबर 2023 अवधि की बात करें तो कंपनी ने इन छह माह में करीब 25,500 करोड़ रुपए डिसबर्स किए हैं, जो सालाना आधार पर 20% ज्यादा हैं। दूसरी तिमाही में अच्छे डिसबर्समेंट और प्रीफेस्टिवल डीलर एडवांस के चलते कंपनी का बिजनेस एसेट करीब तिरानवे हजार छह सौ करोड़ रुपए हो गया, जो जनवरी से मार्च तिमाही से तेरह प्रतिशत और अप्रैल से जून तिमाही से आठ प्रतिशत ज्यादा है। हालांकि सितंबर में कंपनी की कलेक्शन इफिशियंसी सालाना आधार पर घटकर सत्तानवे प्रतिशत पर आ गई। सितंबर 2022 में यह अट्ठानवे प्रतिशत और अगस्त 2023 में छियानवे प्रतिशत थी। कंपनी का कहना है कि Mahindra and Mahindra financial services की बैलेंस शीट में लिक्विडिटी पोजीशन अच्छी है। कंपनी के पास इस वक्त दो दशमलव पाँच महीनों से ज्यादा का लिक्विडिटी चेस्ट है।
एक्सपर्ट का क्या है अनुमान? ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म जेफरीज ने कहा है कि एफ वाई चौबीस छब्बीस में तेरह से चौदह प्रतिशत रो आउटलुक को देखते हुए रिस्क बटा रिवॉर्ड संतुलित लगता है। जेफरीज ने स्टॉक पर होल्ड रेटिंग दी हुई है। मॉर्गन स्टेनली की इक्वल वेट रेटिंग है, जिसका target प्राइस तीन सौ रुपये है। यह शेयर के मौजूदा स्तर से लगभग तीन प्रतिशत की संभावित बढ़त दर्शाता है। वहीं सिटी ने Mahindra Finance पर तीन सौ पचपन रुपये के target प्राइस के साथ बाई रेटिंग दी है। सिटी को उम्मीद है कि कंपनी सालाना आधार पर पंद्रह प्रतिशत से अधिक नेट इंटरेस्ट इनकम वृद्धि के साथ साथ अठारह प्रतिशत से अधिक की ऑपरेटिंग प्रॉफिट ग्रोथ दर्ज करेगी।